ccs university ने कल तीन नोटिस डाले थे अपनी वेबसाइट पे तीस तारीख को, जिन्हें मैंने रात को सवा ग्यारह बजे से साढ़े ग्यारह बजे तक तीनों नोटिस पढ़ने के बाद अपने Telegram Group पे डाल दिए थे। लेकिन मैंने इनकी वीडियो नहीं बनाई थी। वीडियो ना बनाने का कारण ये था कि जो उसमें लिखा हुआ था, मतलब सबसे पहला यूएफएम का है, वो तो रिजल्ट आ गया था, वो मैंने डाल दिया था, और बाकी नोटिफिकेशन जो था पे back paper exam form for special even semester, ये नहीं दिखा रहा था, इसलिए मैंने इसकी वीडियो नहीं बनाई थी। और रिलेटेड टू अपडेट मार्क्स, ये भी मैंने सबको सूचना दे दी थी कि भाई ये तीन नोटिस आए हैं। रात सवा ग्यारह से साढ़े ग्यारह तक मैंने तीन नोटिस डाल दिए थे। आज जो है 31 December को नोटिस आया, जो कि आपके मतलब का नहीं है, ये university का सीधा नोटिस कॉलेज के नाम है, ठीक है। तो इसमें ऐसा है, जो नोटिस ये आया था, तो ये वो नोटिस था जो ज़रूरी है आप सभी के लिए, लेकिन ये नहीं अभी अप्लाई नहीं हो रहा था, इसलिए मैंने वीडियो नहीं बनाई थी। अब इसमें बोल क्या रखा है, इससे भी आपके बहुत सारे सवाल निकल के फिर आएंगे। वैश्विक महामारी कोविड नाइन्टीन को दृष्टिगत रखते हुए विश्वविद्यालय से संबद्ध समस्त महाविद्यालय संस्थानों में semester प्रणाली के अंतर्गत संचालित, semester प्रणाली इसमें बोल दिया, तो इसका मतलब private से तो है नहीं, private में ईयर वाइज होता है, semester नहीं होता। तो यहाँ से private वालों के एग्ज़ाम, मतलब private वालों के लिए ये नोटिस नहीं है। दूसरी चीज़, नीचे की तरफ ये सारे कोर्स लिख रखे हैं, इन कोर्स को देखने के बाद आप नीचे पढ़ना। आदि पाठ्यक्रमों के ऐसे विद्यार्थी जो अपने अंतिम semester की परीक्षा में सम्मिलित हो चुके हैं, अंतिम semester की परीक्षा इन्होंने कर ली है, ये ऐसे अभ्यर्थी हैं। आदि, आदि का मतलब है आपका अगर कोई भूला भटका एक दो सब्जेक्ट है, एक दो सॉरी क्लास है, कोर्स है, तो वो भी अपना चेक कर सकते हो इस वेबसाइट पे जाके। और मैं किसी कारणवश अपने पाठ्यक्रम में किसी एक सम semester, सम semester मतलब दो चार छः आठ दस, केवल द्वितीय, चतुर्थ, षष्ठम, अष्टम, दशम की बैक पेपर परीक्षा या पूर्ण परीक्षा में अनुत्तीर्ण या अनुपस्थित होने के कारण अपनी उपाधि पूर्ण करने से वंचित है और कालबाधित time barred नहीं है, तो ऐसे विद्यार्थी अपने उक्त से संबंधित सम semester की बैक पेपर परीक्षा या भूतपूर्व परीक्षा में सम्मिलित होने हेतु स्पेशल, तो इनमें जो है एग्ज़ाम आप भर सकते हो। अगर आपका कोई भी जो है जो सम semester है, अगर आपका कोई भी बैक वगैरह है या एक्स है, आप उन्हें भर सकते हो। अभी आपको मौका मिला है दो चार छः आठ दस, इसके बाद एक आया तीन आया, मतलब जो विषम होंगे उनका इसके बाद निकलेंगे, ठीक है। अभी फ़िलहाल जो इसमें सबसे इम्पोर्टेंट बात है वो ये है, ये मैंने अपने ग्रुप में भी डाल दी, यूट्यूब के कम्युनिटी सेक्शन में भी डाल दी, फेसबुक सब जगह डाल दी, लेकिन एक बार फिर पढ़ के बता दूं। अगर किसी छात्र द्वारा दो या दो से अधिक semester के परीक्षा फॉर्म भरे जाते हैं तो ऐसे विद्यार्थियों के परीक्षा फॉर्म निरस्त कर दिए जाएंगे, अर्थात एक विद्यार्थी द्वारा केवल एक ही परीक्षा फॉर्म भरा जा सकता है, ठीक है। अभी कुछ सवाल होंगे, ये सवाल हैं जिनके अभी हम रिप्लाई करेंगे, ठीक है।
ये है वेबसाइट। पहले बस दो ये दिखा रहा था, U G only zero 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 three और दूसरे वाला U G P G back B Ed back only last year या फिर only last semester exam form. तो नीचे की जो तीसरी लाइन है वो अभी जुड़ी है शाम के टाइम, ठीक है। U G P G even semester special back ex, ठीक है। तो ये भाई semester लिख दिया तो ये आपका regular हुए। और private वगैरह अगर आप सोचोगे कि भैया मैं बीए का ढूंढ लूँ, मतलब ये वार्षिक, तो वार्षिक नहीं है, जितने भी वार्षिक हैं वो सब हटा दिए गए हैं, ठीक है। तो वार्षिक वाले आएंगे वो बाद में आएंगे, फिलहाल semester हैं ये, ठीक है। जब आप इस पर क्लिक करोगे, जो तीसरा ऑप्शन जो आया है तो इस तरीके से खुलेगा ये। इसमें एम फिल का है बैक स्पेशल और पीजी Semester Back स्पेशल और PG semester ex ex student और यूजी Semester Back और यूजी Semester एक्स स्टूडेंट। अभी अगर यूजी पे आप क्लिक करोगे तो यूजी के अंदर ये सब सब्जेक्ट खुलेंगे। अगर आप पीजी पे क्लिक करोगे तो पीजी के अंदर ये ये सब्जेक्ट खुलेंगे। अगर आप एमफिल पे क्लिक करोगे तो एमफिल के अंदर सिंगल ये खुलेगा। अभी जो पीछे मैंने दिखाया था कि आपका जो वो था, आपको जो पहले खुले हुए थे ना फॉर्म, जो बैक वाले थे, ओनली बैक आपका ईयर हो चाहे आपका semester हो, जो फाइनल ईयर वाला था, तो अगर आप उस पर क्लिक करोगे तो यहाँ पे ये दिखाएगा, देखो थर्ड ईयर के दिखाएगा बस। अगर आप पूछोगे कि भाई सेकंड ईयर का कब आएगा, तो सेकंड ईयर का इसके बाद आएगा। इसका रूल होता है कि पहले थर्ड ईयर के आते हैं ये, फिर सेकंड ईयर आते हैं और फिर फर्स्ट ईयर आते हैं, ऐसे एग्जाम फॉर्म भरे जाते हैं, ठीक है। अभी जो सवाल है उनमें थोड़ा सा आपको और क्लियर हो जाएगा। तो ये जो सवाल है ये रिपीटेड questions हैं, मुझे बार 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 पूछे जा रहे हैं, तो हम हम इन्हें discuss कर लेंगे। UG PG private admission form कब भरे जाएंगे? तो यूजी या फिर पीजी के private जो एडमिशन फॉर्म होते हैं, मान के चलो आप फर्स्ट ईयर का है या फिर मान के चलो सेकंड ईयर है या फिर मान के चलो थर्ड ईयर है, आप बीए है, बीएससी है, जो भी है private जो फॉर्म आते हैं वो आएंगे जनवरी फरवरी में। अभी जो है बीए के एडमिशन अभी ख़त्म हुए हैं, अब पीजी के चल ही रहे हैं, एलएलबी की मेरिट भी नहीं लगी सेकंड, ठीक है। तो इनकी इनको देखते हुए अभी मान सकते हैं हम कि भाई कम से कम दस या पंद्रह दिन आराम से लगेंगे, ठीक है। तो इसमें अभी टाइम लगेगा, जनवरी के लास्ट में मानो या फिर फरवरी में हम इसे मानो, जो private एडमिशन के फॉर्म है वो आएंगे। देखो एडमिशन फॉर्म और एग्ज़ाम फॉर्म private के एक ही होते हैं, क्योंकि अब regular अगर आपको हो तो regular को पहले एडमिशन लेना पड़ता है, उसके बाद पढ़ाई चलती है, फिर एग्ज़ाम फॉर्म होते हैं। लेकिन private वालों के लिए एडमिशन और आपका एग्ज़ाम फॉर्म एक ही फॉर्म होता है, लास्ट में जो भरा जाता है, ठीक ठीक है, जिस पे विवाद विवाद चल रहा है इस टाइम पे। दूसरा जो है regular एग्ज़ाम फॉर्म कब भरे जाएंगे, तो regular के भी भाई एग्ज़ाम फॉर्म भरे जाएंगे, एडमिशन तो हो गया उनका, ठीक है। अब जो एग्ज़ाम हैं आपके पीजी वाले भी हैं और यूजी वाले भी हैं, वो भी देखो मैंने अभी बताया आपको कि अभी तो एडमिशन ही चल रहे हैं, तो लगभग इनका भी जनवरी के लास्ट में या फिर फरवरी के फरवरी में पता चलेगा, ठीक है ना। तो वो जैसे अपडेट आएगी बताऊंगा। क्या कॉलेज में मार्कशीट आ गई होगी, ये सवाल मुझसे मतलब बहुत ज़्यादा आता है अभी। तो कॉलेज में मार्कशीट का भाई एक रूल आप समझो कि जब आपका रिज़ल्ट नेट पे आ गया, आपका रिज़ल्ट इंटरनेट पे दिखा दे कि भैया आज एक तारीख है, आज मेरा रिज़ल्ट दिखा दिया, एक जनवरी है।
नेट पे आया उस तारीख से 40 दिन जोड़ने के बाद आप कॉलेज में चले जाओ कि हमारी मार्कशीट आ गई या नहीं, तो वहाँ से आपको सही स्टेटस पता चलेगा। ऐसा नहीं है कि भाई एक राम है एक श्याम है और राम का कॉलेज ए है और श्याम का कॉलेज बी है और राम का राम की भी सेम डिग्री है और श्याम की भी, और राम ने कहा भाई मेरी डिग्री आ गई आप भी ले आओ अपने दूसरे कॉलेज से, तो ज़रूरी नहीं दोनों के कॉलेज की सेम सेम टाइम पे आएगी। तो कॉलेज वाले अपने हिसाब से स्टेटस आपको बताएंगे कि हाँ कब तक आपको आना चाहिए, दोबारा कब विजिट करना चाहिए, ठीक है ना। तो ऐसा होता है। BA second year private back form कब आएंगे? BA second year private back form हमने अभी थोड़ी देर पहले बात करी है कि जो तरीका होता है back form आने का वो यही होता है कि सबसे पहले फाइनल ईयर आते हैं। मान के चलो बीए है तो पहले थर्ड ईयर आएगा, फिर सेकंड ईयर, फिर फर्स्ट। अभी चल रहे हैं फाइनल ईयर के, इसके बाद सेकंड ईयर चलेगा और उसके बाद फर्स्ट ईयर चलेगा, ठीक है। थर्ड ईयर के बाद सेकंड ईयर में थोड़ा ज़्यादा गैप होता है, सेकंड ईयर के बाद फर्स्ट ईयर में बहुत कम गैप होता है। तो जब फर्स्ट सेकंड ईयर आ जाएंगे और उनके दस दिन बाद ही मान देख के देखोगे आपकी फर्स्ट ईयर के भी फॉर्म आ गए, ठीक है। हो सकता है इस बार सेकंड ईयर और फर्स्ट ईयर के एक साथ आ जाए, ठीक है। ऐसा करते हैं कि जिससे कि वेबसाइट पे बर्डन ना हो, किसी को पेमेंट करने में कोई दिक्कत ना हो, आपकी सुविधा के लिए। अभी पहले even निकाल दे कि भैया दो चार छः आठ दस semester वाले भरेंगे, फिर आएगा कि odd semester वाले होंगे एक तीन पाँच सात, ठीक है। ये इसीलिए होता है कि आपकी सुविधा के लिए कि आपका जब पेमेंट वगैरह आप करो कोई आपको दिक्कत ना हो, ये वेबसाइट स्मूथली रन करती रहे, ठीक है। क्या प्रमोट वालों को back form भरना है? देखो जो प्रमोट हो गए हैं, जिनके नंबर वगैरह मिल गए हैं, उन्हें back form नहीं भरना है। एक बार अपनी तसल्ली के लिए आप जो वेबसाइट है C C S U web dot in उस पर जाके चेक कर सकते हो या फिर अपने कॉलेज से बात कर सकते हो, थोड़ा सा और कंफर्म हो जाएगा आपको, ठीक है ना। तो ऐसे क्रॉस चेक करते रहना चाहिए। कुछ हम बताते हैं अपडेट, कुछ आप नोटिस देखते रहो, कुछ आप कॉलेज से इन्फॉर्मेशन लेते रहो, दोस्तों से इन्फॉर्मेशन लेते रहो, तो ले लेते रहना चाहिए, या फिर मुझसे अलग से पूछ लो, ठीक है ना। तो प्रमोट वालों को भाई जो प्रमोट हुए हैं ना, ऐसा है, कोई मुझे भाई बोल रहा था कि भाई सेकंड ईयर वाले सभी प्रमोट हो गए, तो ऐसा बा, ऐसी बात नहीं है, प्रमोट वो वो नहीं हुए हैं। ऐसा है जिनके जून में पेपर हुए थे, जिन्होंने फॉर्म वगैरह भर रखे थे। देखो ऐसा हुआ था, आपको मैं बताऊं, हमने पहले भी वीडियो इस पर बनाई थी। ऐसा हुआ था कि मान के चलो पेपर हैं बच्चों के और वो कोविड की वजह से पेपर नहीं दे पाए, तो वहाँ पे नोटिस आया था कि भाई आपको स्पेशल एग्ज़ाम देना पड़ेगा, आपको स्पेशल एग्ज़ाम दे के आपका जो है अलग से बुला लिए जाएंगे। तो फिर उनका स्पेशल एग्ज़ाम नहीं हुआ, ठीक है ना। तो इस उनका स्पेशल एग्ज़ाम नहीं हुआ है तो उनको प्रमोट वगैरह करा गया है, ठीक है। पहले जो दिक्कत आई थी प्रमोट करने में वो ये आई थी कि मान के चलो दो सब्जेक्ट को देखते हुए उन्हें प्रमोट कर दिया, तो उसमें बहुत सारे बच्चे फेल होने लगे थे। तो फिर रूल को चेंज करके उन्होंने, अगर कोई सेकंड ईयर का है तो फर्स्ट ईयर में हमने रूल का जो है नोटिस बताया था, अठारह तारीख का शायद वो नोटिस था, तीन चार नोटिस आए थे, वो हमने पढ़ के बताए थे, तो वो सब चीज़ थी, ठीक है। तो प्रमोट वालों को back form नहीं भरना है, क्रॉस चेक कर लेना एक बार अपने कॉलेज में जाके, और थोड़ा सा मैं जानकारी लेके आपको बता दूंगा।
बात यह है कि C C S U web dot in पर अपना फॉर्म चेक कर लेना कि खुल रहा है या नहीं खुल रहा है, ठीक है। अगर आप क्लियर हो तो वो फॉर्म नहीं खुलने का, ठीक है। वैसे प्रमोट पे खुल जाता है, लेकिन आप रिजल्ट वगैरह देखोगे अगर वहाँ पे तैंतीस से ऊपर नंबर आ रहे हैं तो नहीं ज़रूरत है आपको भरने की, ठीक है ना। तो फिलहाल यही अपडेट है। बाकी अगर आपको भरना है फॉर्म तो आप भर लेना, ये इसमें सब सब्जेक्ट वगैरह देख लेना। जो नोटिस ये आए थे तीस तारीख के, तो तीनों की तीनों की लिंक मैं डाल दूंगा। मैंने हालांकि ग्रुप में डाल दिए हैं, लेकिन फिर भी मैं इनकी लिंक डाल दूंगा डिस्क्रिप्शन बॉक्स में, आप इन्हें दे जाके देख सकते हो। इस वीडियो से रिगार्डिंग अगर, अगर आपका कोई सवाल है तो मुझे कमेंट कर सकते हो।